नमस्कार दोस्तों, मैं हिमांशु साहू स्वागत करता हूं Delhi I A S academy का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हमारी चर्चा का विषय है Varnamala. Varnamala परीक्षा की दृष्टि से अगर देखें तो जो एक दिवसीय आपकी परीक्षाएं होती हैं जैसे VYAPAM या पीएससी प्रारंभिक परीक्षा, उसकी दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि Varnamala में कौन कौन से बिंदु महत्वपूर्ण हैं और कहाँ ज्यादा जोर दिया जाए जिससे हम परीक्षा की दृष्टि से पूर्ण रूपेण तैयार हो सकें। जैसे अगर हम देखें तो भाषा क्या होती है, तो भाषा वह साधन है जिससे मनुष्य अपने विचारों एवं भावनाओं की अभिव्यक्ति कर सकता है। भाषा वह साधन है जिससे मनुष्य अपने विचारों एवं भावनाओं की अभिव्यक्ति कर सकता है। पर भाषा के दो स्वरूप, भाषा के दो स्वरूप हैं, एक मौखिक, दूसरा लिखित। जो मौखिक भाषा है उसे हम अप्रत्यक्ष रूप कह सकते हैं, भाषा का अप्रत्यक्ष रूप कह सकते हैं, लेकिन जो लिखित भाषा है उसे भाषा का प्रत्यक्ष रूप कह सकते हैं और प्रत्यक्ष का ही प्रमाण मिलता है। भाषा का जो मौखिक स्वरूप है उसका प्रमाण इसलिए नहीं मिल सकता क्योंकि वह सुनने के बाद गायब हो जाती है, परंतु जो लिखा हुआ है उसे साक्ष्य के रूप में प्रस्तुत किया जा सकता है। इसलिए हमें भाषा के लिखित स्वरूप की आवश्यकता पड़ी। अगर हम देखें तो जो भाषा का लिखित रूप है उसकी इकाई है वर्ण, उसकी इकाई है वर्ण। और वर्ण क्या है अगर हम देखें तो वह मूल ध्वनि जिसके और खंड नहीं हो सकते, वह मूल ध्वनि जिसके और खंड नहीं हो सकते वह कहलाता है वर्ण, वह कहलाता है वर्ण। जबकि अगर हम देखें मौखिक जो रूप है, भाषा का जो मौखिक रूप है उसकी इकाई है ध्वनि, उसकी इकाई है ध्वनि। अर्थात जो कुछ भी आप सुनते हैं, चाहे वो कर्ण प्रिय हो या अप्रिय हो, वो सब कुछ क्या है? ध्वनि है। वो सब कुछ क्या है? ध्वनि है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम आते हैं Varnamala में, जो हमारा मूल विषय है। Varnamala को जानने से पहले हम ये समझते हैं कि Varnamala और लिपि में क्या अंतर होता है। तो Varnamala होता है वर्णों का व्यवस्थित समूह, वर्णों का व्यवस्थित समूह ही Varnamala कहलाता है। जबकि लिपि ध्वनियों के निर्धारित प्रतीक चिन्हों के सामूहिक रूप को कहते हैं। अर्थात ध्वनियों के निर्धारित प्रतीक चिन्हों के सामूहिक रूप को ही क्या कहते हैं? लिपि कहते हैं। तो चलिए देखते हैं कि ये जो हमारा वर्णमाला है ये किन समूहों में व्यवस्थित है। अगर हम देखें सबसे पहले तो कि वर्णमाला में, हिंदी वर्णमाला में कुल वर्णों की संख्या है बावन, कुल वर्णों की संख्या है बावन और यह विभिन्न वर्गों में विभाजित है, यह विभिन्न वर्गों में विभाजित है। सबसे पहले जो आता है उसे कहते हैं स्वर। स्वर के बाद स्थान है आपके मूल व्यंजन का, मूल व्यंजन के बाद स्थान है संयुक्त व्यंजन का और संयुक्त व्यंजन के बाद स्थान है आपके अयोगवाह का। स्वर से समझना चाहिए, स्वर स्वतंत्र ध्वनियां हैं, स्वर स्वतंत्र ध्वनियां हैं जो अपने उच्चारण के लिए अन्य वर्णों पर निर्भर नहीं होती, जबकि व्यंजन अपने उच्चारण के लिए स्वरों पर निर्भर करती है। अगर हम उत्पत्ति के हिसाब से देखें, उत्पत्ति के हिसाब से देखें तो आपका स्वर, तो आपका स्वर तीन वर्गों में या मूल रूप से देखा जाए तो दो वर्गों में विभाजित है। तो पहला वर्ग है मूल स्वर और दूसरा वर्ग है आपका संधि स्वर। अगर हम देखें इनकी संख्या है चार, इनकी संख्या है चार, अ ई उ री, अ ई उ री, ये चारों आपके मूल स्वर में शामिल हैं, ये चारों आपके मूल स्वर में शामिल हैं। जब हम अ और अ का मेल करें, अ और अ का मेल करें तो यह परिणाम रूप में परिणित होता है आ के रूप में। ई और ई का मेल करें तो उससे स्वरों के दीर्घ स्वरूप ई की उत्पत्ति होती है, जबकि उ और उ का मेल करें तो उससे दीर्घ स्वर उ की उत्पत्ति होती है। अर्थात इनकी कुल संख्या है तीन, इनकी कुल संख्या है तीन। संधि स्वर की अगर हम दूसरी कैटेगरी में आए या दूसरे वर्ग में आए तो इसे संयुक्त स्वर के नाम से जानते हैं। संयुक्त स्वर ऐसा क्यों कहा जाता है? जब अ से उ का मेल हो तो निर्माण होता है उ का, अ से ई का मेल हो तो निर्माण होता है ए का, तो निर्माण होता है ए का। तो यह आपके संयुक्त स्वर की कैटेगरी में अगर देखें, संयुक्त स्वर की कैटेगरी में देखें तो ओ, औ, ए, ए शामिल हैं और इनकी कुल संख्या है चार, इनकी कुल संख्या है चार।
ह्रस्व स्वर की संख्या है चार या मूल स्वर की संख्या है चार, दीर्घ स्वर की संख्या है तीन, दीर्घ स्वर की संख्या है तीन और आपके संयुक्त स्वर की संख्या है चार। अगर हम इन तीनों को जोड़ दें तो हमारे हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या है ग्यारह, स्वरों की संख्या है ग्यारह। पहले स्वरों में अयोगवाह को भी सम्मिलित किया गया था, जिसे हम अम और आहा के नाम से जानते हैं, लेकिन हिंदी भाषा विज्ञानियों ने संगोष्ठी की और यह पाया ना ये स्वर जैसा व्यवहार करते हैं ना ही व्यंजन जैसा, तो इन्हें उस वर्ग से हटाकर इनके लिए एक नया वर्ग बनाया गया जिसे हमने क्या बोला, अयोगवाह। क्या बोला, अयोगवाह। अब अगर हम देखें तो दूसरा अगर हम वर्ग में आए वर्णमाला के, तो वो है मूल व्यंजन, वो है मूल व्यंजन। मूल व्यंजन में अगर हम देखें, मूल रूप से देखा जाए तो तैंतीस प्लस दो द्विगुण व्यंजन को अगर इसमें जोड़ दिया जाए तो कुल मूल व्यंजनों में वर्णों की संख्या बन जाती है पैंतीस, वर्णों की संख्या बन जाती है पैंतीस। अब सबसे पहला जो वर्ग है इसमें है स्पर्शी व्यंजन। स्पर्शी व्यंजन मुख में ढेर सारे भाग होते हैं, जिह्वा, ओष्ठ, दांत, तालु, मूर्धा और कंठ। इन सबके स्पर्श से ध्वनियों का निर्माण होने के कारण ही इन्हें स्पर्शी ध्वनि कहा जाता है, इन्हें स्पर्शी ध्वनि कहा जाता है। परंतु ये क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्गों में विभाजित होने के कारण इन्हें वर्गीय व्यंजन कहा जाता है, इन्हें वर्गीय व्यंजन कहा जाता है। क वर्ग में हमारे वर्णों की संख्या है पांच, च वर्ग में वर्णों की संख्या है पांच, और इसी तरीके से देखें तो क से प वर्ग तक हमारे सभी वर्गों में वर्णों की संख्या है पांच। पांच वर्ग और सभी में पांच वर्ण होने के कारण इनकी कुल संख्या है पच्चीस, इनकी कुल संख्या है पच्चीस, अर्थात स्पर्शी व्यंजन या वर्गीय व्यंजनों की संख्या है पच्चीस। अब हम देखते हैं कि इन्हें विभिन्न स्तंभों में बांटा गया है। स्तंभ एक बताता है कि क वर्ग का प्रथम वर्ण क है, च वर्ग का प्रथम वर्ण च है, ट वर्ग का प्रथम वर्ण ट है, त वर्ग का प्रथम वर्ण त है और प वर्ग का प्रथम वर्ण प है। उसी प्रकार हम तृतीय वर्ग की बात करें या फिर क वर्ग के तृतीय वर्ण की बात करें तो हमको तृतीय स्तंभ की ओर आना चाहिए और क वर्ग का अगर तृतीय वर्ण देखेंगे तो ग, और पंचम वर्ण देखेंगे तो अंगा। इसी प्रकार सभी क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग, इनके सभी पांचवें वर्णों को देखें तो इनको सामूहिक रूप से पंचमाक्षर कहा जाता है। इनको सामूहिक रूप से पंचमाक्षर कहा जाता है। अंगा, इया, अणा, ना और मा, अंगा, इया, अणा, ना और मा, ये सभी पंचमाक्षर हैं। अगर उच्चारण की दृष्टि से देखें तो क वर्ग का उच्चारण कंठ से, च वर्ग का उच्चारण तालु से, ट वर्ग का उच्चारण मूर्धा से, त वर्ग का उच्चारण दांतों से या दंत से और प वर्ग का उच्चारण ओष्ठ से होता है। अर्थात क वर्ग के उच्चारण के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? कंठ का। च वर्ग के उच्चारण के लिए तालु का, ट वर्ग के उच्चारण के लिए मूर्धा का और त वर्ग के उच्चारण के लिए दांतों का और प वर्ग के उच्चारण के लिए ओष्ठ का प्रयोग किया जाता है, अर्थात आपके होठों का प्रयोग किया जाता है। अब जो अगली श्रेणी आती है उसे हम संयुक्त व्यंजन कहेंगे, उसे हम संयुक्त व्यंजन कहेंगे। ये जो संयुक्त व्यंजन है ये दो व्यंजनों के योग से बनता है। अगर हम छ छ का निर्माण करें तो क और श मिलकर छ का निर्माण करते हैं, त और रा मिलकर त्र का निर्माण करते हैं, ज और इ मिलकर ज्ञ का निर्माण करते हैं, स और रा मिलकर श्र का निर्माण करते हैं। जबकि अयोगवाह में जो शामिल है वो है अम और अहा। अम और अहा मिलकर अयोगवाह का निर्माण करते हैं। अगर हम फिर से मूल व्यंजनों की ओर जाएं तो मूल व्यंजनों में हमें स्पर्शी व्यंजन के अलावा ऊष्म व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन भी प्राप्त होते हैं। ऊष्म व्यंजन में श, षटकोण का श, सरोता का श और ह शामिल है, जबकि अंतस्थ व्यंजन में य, र, ल, व शामिल हैं। अंतस्थ व्यंजन को अपनी प्रकृति के कारण अर्धस्वर भी कहा जाता है। अंतस्थ व्यंजन को अपनी प्रकृति के कारण अर्धस्वर भी कहा जाता है, जबकि नाम से ही स्पष्ट है ऊष्म व्यंजन का अर्थ है श, शक्कर का श, षटकोण का श, श और ह, जब भी इनके उच्चारण किया जाता है या जब भी इनका उच्चारण किया जाता है तो मुंह से उष्म वायु निकलती है, मुंह से उष्म वायु निकलती है, इसलिए इसे उष्म व्यंजन भी कहा जाता है। और मूल व्यंजनों की एक और श्रेणी जो बाकी है या वर्ग बाकी है, उसे हम कहते हैं द्विगुण व्यंजन। इसे हम कहते हैं द्विगुण व्यंजन। तो अड़ा और अढ़ा, अड़ा और अढ़ा द्विगुण व्यंजनों में शामिल हैं। ये जो अड़ा और अढ़ा हैं, कभी भी इनका उच्चारण शब्दों के प्रारंभ में नहीं होता, कभी भी इनका उच्चारण शब्दों के प्रारंभ में नहीं होता, अपितु शब्दों के मध्य और अंत में ही इनका उच्चारण होता है। जैसे अगर हम देखें पढ़, पढ़ना, सड़, सड़ना। अगर यहाँ पे अढ़ा को देखें यह द्विगुण व्यंजन है, अड़ा को देखें यह द्विगुण व्यंजन है, अढ़ा को देखें यह द्विगुण व्यंजन है और यह भी द्विगुण व्यंजन है। स्थिति के अनुसार देखें तो प्रारंभ में यह किसमें दिख रहा है? शब्द के अंत में, और यहाँ पे शब्द के मध्य में, और यहाँ पे भी देखें तो शब्द के अंत में, और यहाँ पे भी देखें तो शब्द के मध्य में दिखता है। इस प्रकार हम देखें तो द्विगुण व्यंजन जो है हमेशा शब्दों के मध्य या अंत में लिए जाते हैं, प्रयोग किए जाते हैं या उपयोग किए जाते हैं। अब यहाँ पे अगर हम देखें वर्गीय व्यंजनों की संख्या है पच्चीस, उष्म व्यंजनों की संख्या है चार, अंतस्थ व्यंजनों की संख्या है चार और द्विगुण व्यंजनों की संख्या है दो। तो मूल व्यंजनों की कुल संख्या है पैंतीस, मूल व्यंजनों की कुल संख्या है पैंतीस। आपके संयुक्त व्यंजनों की संख्या है चार, आपके संयुक्त व्यंजनों की संख्या है चार, अयोगवाह की संख्या है दो और स्वरों की संख्या है ग्यारह। तो पैंतीस और चार उनचालीस, उनचालीस और दो इकचालीस, इकचालीस और ग्यारह लें तो ये बन जाएगा आपका बावन। तो इस प्रकार से हम देखते हैं हिंदी वर्णमाला में कुल वर्णों की संख्या है बावन, हिंदी वर्णमाला में कुल वर्णों की संख्या है बावन। इसी तरह की और जानकारी के लिए हमारे YouTube channel पर बने रहिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।